हाय फ्रेंड्स, क्या आप भी एक नया smartphone लेना चाहते हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप कौन सा smartphone बाय करें? तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ तीन best smartphones under thirty thousand. और इसमें हम तीनों smartphone के स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
पहला smartphone है Realme 11 Pro Plus। इस फोन में दिया है 6.7 इंच का AMOLED display with 120 Hz refresh rate और HDR10 plus का सपोर्ट और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया है। प्रोसेसर में आपको इसमें डायमेंसिटी 7050 का प्रोसेसर दिया है, जो एक अच्छा प्रोसेसर है। ये smartphone आता है 8 gigabytes, 12 gigabytes RAM with 256 gigabytes of inbuilt storage. Software में इसमें आपको Android 13 with Realme UI 4.0 दिया है। यूसेज के लिए 5000 milliampere hour battery with a 100 watt fast charger. इसके बैक में triple camera setup with a 200 plus 8 plus 2 megapixel camera sensors दिए हुए हैं और सेल्फीज के लिए 32 मेगापिक्सल सेंसर दिया है। ये smartphone में 3.5 mm जैक और स्टेरियो स्पीकर्स भी है। 25,000 के अंदर ये एक अच्छा smartphone है। दूसरा smartphone है Vivo V27। इसमें है 6.7 inch AMOLED curved display with 120 Hz refresh rate, HDR10 plus support और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है। इन हैंड फील भी इसका बहुत अच्छा है। बैक में इसका आपको कलर चेंज होता है अगर आप इसको धूप में रखते हैं या इस पे यूवी लाइट डालते हैं। सॉफ्टवेयर में इसमें फनटच OS 13 दिया है विद एंड्रॉयड 13। गेमिंग मल्टीटास्किंग के लिए डायमेंसिटी 7200 प्रोसेसर दिया है। यूसेज के लिए 4600 milliampere hour battery with 66 watt fast charger दिया है। ये smartphone में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया है with 50 plus 8 plus 2 megapixel sensors और सामने 50 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया है। अगर आप कैमरा लवर है और सोशल मीडिया टाइप फोटोज चाहते हैं तो ये आपके लिए ये smartphone एक अच्छा चॉइस है। ये लिस्ट में आखिरी smartphone है नथिंग फोन वन। ये अभी भी एक अच्छा smartphone है अंडर रुपीज थर्टी थाउजेंड। इसमें दिया है 6.5 inch OLED display with 120 Hz refresh rate, HDR10 plus support and under display fingerprint sensor. इसके बैक में आपको यूनिक लाइट दी गई है, साइड में इसके एल्यूमिनियम फ्रेम आता है। सॉफ्टवेयर में इसके एंड्रॉयड 13 दिया है विद नथिंग OS 2.0। ये smartphone 8 gigabytes and 12 gigabytes RAM variants में आता है। गेमिंग और मल्टीटास्किंग के लिए इसमें स्नैपड्रैगन 778 प्लस जी का प्रोसेसर है। बैटरी में आपको 4500 मिलीएम्पियर आवर दिया गया है विद 33 वॉट चार्जर इसके साथ आता है। बैक में आपको डुअल कैमरास दिए हैं with 50 plus 50 megapixel sensors and 16 megapixel sensor for selfies. इसमें स्टेरियो स्पीकर्स दिए हैं जो लाउड है। मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूं कि आप इन smartphones के फुल रिव्यूज देखें जिससे आपको इनके बारे में जानकारी मिले। Thanks for watching the video. मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।